Hello friends, study with Mayank के current affairs session में आपका स्वागत है। ये current affair S S C, banking, railway, state P C S, C D S, C A P F, N D A और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है सोलह मार्च दो हज़ार बाईस। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। देखिए, आज का पहला प्रश्न है, किस राज्य सरकार इस महीने के अंत में अपने वार्षिक बजट में वाहिनी योजना की घोषणा करने जा रही है? Option A Sikkim, option B Bihar, option C Punjab, option D Tamil Nadu. देखिए, सिक्किम सरकार ने इस महीने के अंत में अपने वार्षिक बजट में वाहिनी योजना की घोषणा करने जा रही है। वाहिनी योजना का उद्देश्य माध्यमिक और वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय वाली लड़कियों को सौ प्रतिशत मुफ्त मुफ्त और सुरक्षित सैनिटरी पैड प्रदान करना है। वाहिनी योजना के तहत सिक्किम में सिक्किम के दो सौ दस माध्यमिक और वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालयों में मुफ्त सैनिटरी सैनिटरी पैड उपलब्ध कराने के लिए वेंडिंग मशीन लगाई जाएगी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ऑप्शन ए सिक्किम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, किस मंत्रालय द्वारा हाल ही में जेंडर संवाद के तीसरे संस्करण का आयोजन किया गया? ऑप्शन ए ग्रामीण विकास मंत्रालय, ऑप्शन बी आयुष मंत्रालय, ऑप्शन सी रक्षा मंत्रालय, ऑप्शन डी मानव संसाधन विकास मंत्रालय। देखिए, हाल ही में ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा जेंडर संवाद कार्यक्रम के तीसरे संस्करण का आयोजन किया गया। इस आयोजन में सभी राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों के तीन हजार से अधिक राज्य मिशन कर्मचारियों एवं स्वयं सहायता समूह के सदस्यों ने हिस्सा लिया। यह कार्यक्रम दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत वर्चुअल रूप से आयोजित किया गया था। इस कार्यक्रम का उद्देश्य देश भर में लैंगिक समानता असमानता के विरुद्ध जागरूकता पैदा करना है। वर्ष दो हज़ार बाईस के लिए इस दिवस की थीम है महिला समूहों के माध्यम से खाद्य और पोषण सुरक्षा को बढ़ावा देना। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए ग्रामीण विकास मंत्रालय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, हाल ही में भारत का इक्विटी बाजार पहली बार बाजार पूंजीकरण के मामले में दुनिया के कितने स्थान पर पहुंच गया है? ऑप्शन ए पहले, ऑप्शन बी तीसरे, ऑप्शन सी पांचवें, ऑप्शन डी चौथे। देखिए, भारत की इक्विटी बाजार पहली बार बाजार पूंजीकरण के मामले में दुनिया के पांचवें स्थान पर पहुंचा। वर्तमान में भारत अमेरिका, चीन, जापान और हांगकांग के बाद पांचवें स्थान पर पांचवें स्थान पर है। साल दो हज़ार बाईस की शुरुआत में भारत सातवें स्थान पर था। बाद में भारत अपने पूंजीकरण में सात दशमलव चार प्रतिशत की गिरावट के बावजूद दो स्थान ऊपर चढ़ गया। अब भारत का कुल बाजार पूंजीकरण तीन पॉइंट दो एक ट्रिलियन डॉलर है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी पांचवें स्थान पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर है, देवाशीष पांडा को कितने साल के कार्यकाल के लिए भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए चार साल, ऑप्शन बी पांच साल, ऑप्शन सी सात साल, ऑप्शन डी तीन साल। देखिए, देवाशीष पांडा को तीन साल के कार्यकाल के लिए भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। वित्त मंत्रालय ने सच, वित्त मंत्रालय में सचिव के रूप में दो साल की सेवा देने के बाद पांडा ने इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस को इस्तीफा दे दिया था। मई दो हज़ार इक्कीस के में पद खाली होने के दस महीने बाद पांडा को I R D A I के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ऑप्शन डी होगा आपका तीन साल। देखिए, प्रीवियस क्वेश्चन में भी ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, लेकिन वो थोड़ा घुमा के पूछा गया था। तो आप ना इसका भी लास्ट अगर आप सेशन किए होंगे तो आपको याद होगा। तो आपको ये बताना है कि जो देवाशीष पांडा है तो इनसे पूर्व में जो आपका I R D I के अध्यक्ष कौन थे, ठीक है, इनसे पूर्व में ये आपको नाम बताना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, कैटलिन नोवाक को किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? Option A Ukraine, option B Hungary, option C Japan, option D Romania. देखिए, राष्ट्रपति विक्टर ओरबान की करीबी सहयोगी कैटलिन नोवाक को हंगरी की संसद द्वारा हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। नोवाक, जो हाल ही में परिवार नीति मंत्री थी, ने अपनी जीत को महिलाओं की जीत बताया। उन्होंने संसद में एक सौ सैंतीस मत हासिल किए। नोवाक ओरबान की सत्तारूढ़ फाइटर्स पार्टी के सह संस्थापक जोनास एडर का स्थान लेंगी, जिन्होंने वर्ष दो हज़ार बारह से प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया है। ज्ञात हो कि हंगरी यूरोप में स्थित यूरोपीय संघ का एक सदस्य देश है। यहाँ की राजधानी बुडापेस्ट है। हंगरी मध्य यूरोप की डेन्यूब नदी के मैदान में स्थित है। इसके उत्तर में चेकोस्लोवाकिया चेकोस्लोवाकिया, पूर्व पूर्व में रोमानिया, दक्षिण में युगोस्लाविया तथा पश्चिम में ऑस्ट्रेलिया है। इस देश में समुद्र तट नहीं है। यह अल्पास पर्वत श्रेणियों से घिरा है। यह यह जो आपका यहाँ जो है आपका कार्पेथियन पर्वत भी है, जो मैदान को लघु एल्फोर्ट और विशाल एल्फोर्ट नामक भागों में विभक्त करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी हंगरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सुप्रीम कोर्ट ने किसको उच्च अधिकार प्राप्त समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया है? Option A Kalpana Maitri, option C Anil Agnihotri, option C A K Sikri, option D Mohan Malhotra.
देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने ए के सिकरी के उच्च अधिकारी उच्च अधिकार प्राप्त समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया, जो पूरे हिमालय घाटी पर चार धाम परियोजना के संचयी और स्वतंत्र प्रभाव का आकलन करेगी। साल दो हज़ार उन्नीस में प्रोफेसर रवि चोपड़ा को सुप्रीम कोर्ट द्वारा उच्च अधिकार प्राप्त समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। प्रोफेसर रवि चोपड़ा ने जनवरी में इस पद से इस्तीफा दे दिया था। प्रोफेसर चोपड़ा के इस्तीफे के बाद ए के सिकरी को अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी ए के सिकरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत ने दूतावास को यूक्रेन से किस देश में अस्थायी रूप से स्थानांतरित करने का फैसला किया है? Option A Germany, option B चीन, option C Iran, option D Poland. देखिए, यूक्रेन में रूस के बढ़ते हमलों और तेजी से बिगड़ती सुरक्षा स्थिति को देखते हुए यूक्रेन में राष्ट्र भारतीय दूतावास को पोलैंड में अस्थायी रूप से स्थानांतरित किया गया। विदेश मंत्रालय ने कहा कि यूक्रेन के पश्चिमी भागों में हमलों सहित यूक्रेन में तेजी से बिगड़ती सुरक्षा स्थिति को देखते हुए यह निर्णय लिया गया है कि यहां भारतीय दूतावास को अस्थायी रूप से पोलैंड में स्थानांतरित किया जाएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी पोलैंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, क्लाउड सेवाओं को मजबूत करने में जुटी गूगल ने कितने अरब डॉलर के सौदे में साइबर सुरक्षा कंपनी मेंडिएंट का अधिग्रहण किया है? ऑप्शन ए तीन पॉइंट चार अरब डॉलर, ऑप्शन बी दो पॉइंट चार अरब डॉलर, ऑप्शन सी चार पॉइंट चार अरब डॉलर, ऑप्शन डी पाँच पॉइंट चार अरब डॉलर। देखिए, क्लाउड सेवाओं को मजबूत करने में जुटी गूगल ने पाँच पॉइंट चार अरब डॉलर के सौदे में साइबर सुरक्षा कंपनी मेडिएंट का अधिग्रहण किया है। यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद यह इस तरह के पहले अधिग्रहणों में से एक है। विश्लेषण विश्लेषकों और सरकारी अधिकारियों का मानना है कि भू राजनीतिक तनाव बढ़ने के बीच इन्हें रूस और अन्य स्थानों से साइबर हमले बढ़ने की आशंका है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी पाँच पॉइंट चार अरब डॉलर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस का आयोजन कब किया जाता है? ऑप्शन ए चौदह मार्च, ऑप्शन बी पंद्रह मार्च, ऑप्शन सी सोलह मार्च, ऑप्शन डी अठारह सत्रह मार्च। देखिए, टीकाकरण के महत्व के साथ साथ सार्वजनिक स्वास्थ्य में इसकी भूमिका को रेखांकित करने हेतु प्रतिवर्ष सोलह मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस का आयोजन किया जाता है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस का लक्ष्य इस संबंध में जागरूकता बढ़ाना है कि टीकाकरण ही अत्यधिक संक्रामक रोगों को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस दो हज़ार बाईस की थीम है vaccine for vaccine work for all. राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस भारत सरकार के पल्स पोलियो कार्यक्रम के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, जो कि भारत से पोलियो उन्मूलन हेतु एक उल्लेखनीय पहल थी। भारत में पल्स पोलियो कार्यक्रम एक बड़ी सफलता बन गया क्योंकि वर्ष दो हज़ार चौदह में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत को पोलियो मुक्त देश घोषित कर दिया है। ऑप्शन ए, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी सोलह मार्च। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में चर्चा में रहा पावर फाउंडेशन किस मंत्रालय के तत्वावधान में गठित एक सोसाइटी है? ऑप्शन ए रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय, ऑप्शन बी कोयला मंत्रालय, ऑप्शन सी इलेक्ट्रॉनिक्स सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, ऑप्शन डी बिजली मंत्रालय। देखिए, पावर फाउंडेशन बिजली और संबंध क्षेत्र हेतु सरकार द्वारा स्था, स्थापित एक नीतिगत निकाय है। पावर फाउंडेशन बिजली मंत्रालय के तत्वावधान में गठित एक सोसाइटी है। यह power grid, N T P C, R E C, F P F C, N H P C, T H D C और एस जे वी एन जैसे प्रमुख बिजली क्षेत्र के केंद्रीय सार्वजनिक उद्यमों द्वारा सोसाइटी अधिनियम के तहत पंजीकृत है। पावर फाउंडेशन का उद्देश्य स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों की ओर बढ़ने में भारत की सहायता करना है। यह राज्य सरकारों और व्यवसायों को अत्याधुनिक अनुसंधान में मदद करेगा। यह एक नीति निकाय के रूप में कार्य करेगा तथा राज्यों को सभी के लिए स्थायी ऊर्जा प्रदान करने में मदद हेतु डेटा, नीति और सिफारिशें प्रदान करेगा। भारत सरकार देश में विद्युत उत्पादन में अक्षय ऊर्जा स्रोतों के योगदान को पचास प्रतिशत से अधिक तक बढ़ाने का भी संकल्प लिया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी होगा, बिजली मंत्रालय। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Have a nice day. Take care.